कृषि के क्षेत्र में हरियाणा की अपनी अलग पहचान है। बड़े पैमाने पर धान एवं गेहूं की खेती के लिए ये राज्य काफी प्रसिद्ध है और कुल उत्पादन के पंद्रह प्रतिशत हिस्से के साथ केंद्रीय भंडारण में राज्य का अहम योगदान है। राज्य में मुख्यतः धान के फसल अवशेषों में आग लगाई जाती है। पिछले कई वर्षों में मजदूरों की कमी और फसलों की कटाई के लिए नवीनतम मशीनों के उपयोग के कारण फसल अवशेषों को जलाने की समस्या बढ़ रही है। हरियाणा में धान के फसल अवशेषों पराली का एक बड़ा हिस्सा आगामी फसलों की बुआई के लिए क्षेत्र को साफ करने हेतु खेतों में ही जला दिया जाता है। फसल अवशेष जलाने से निकलने वाला धुआं मानव स्वास्थ्य के लिए बेहद खतरनाक है और इसके जलाने से सत्तर प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड, सात प्रतिशत मोनोऑक्साइड, तीन प्रतिशत नाइट्रेट ऑक्साइड व अन्य मीथेन गैसें निकलती हैं, जो मानव स्वास्थ्य और पशु पक्षियों के लिए बहुत हानिकारक है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के आंकड़ों के अनुसार दस क्विंटल फसल अवशेष जलाने से पांच दशमलव पांच किलोग्राम नाइट्रोजन, दो दशमलव तीन किलोग्राम फास्फोरस, दो दशमलव पांच किलोग्राम पोटाश व एक दशमलव दो किलोग्राम सल्फर नष्ट हो जाती है और भूमि का स्वास्थ्य भी खराब होता है। हरियाणा में धान के फसल अवशेषों को जलाने की मुख्य समस्या है। धान की फसल से प्रतिवर्ष लगभग सत्तर लाख टन फसल अवशेष प्राप्त होते हैं। हरियाणा में इसके समाधान हेतु केंद्र सरकार द्वारा संचालित फसल अवशेष प्रबंधन स्कीम के तहत पिछले चार सालों में किसानों को अस्सी प्रतिशत अनुदान पर छह हजार सात सौ पचहत्तर कस्टम हायरिंग सेंटर स्थापित करके इकतीस हजार चार सौ छियालीस मशीनें व पचास प्रतिशत अनुदान पर व्यक्तिगत किसानों को इकतालीस हजार तीन सौ इकतीस मशीनें उपलब्ध करवाकर इस समस्या पर काफी हद तक निजात पा ली है। इस योजना पर पिछले चार सालों में कुल छह सौ बीस करोड़ की धनराशि अनुदान के रूप में किसानों के लिए खर्च की जा चुकी है। इस वर्ष भी स्कीम के तहत भारत सरकार द्वारा दो सौ तेईस करोड़ रुपए उपलब्ध करवाए गए हैं। राज्य सरकार के प्रयासों व केंद्र सरकार के सहयोग से हरियाणा में फसल अवशेष प्रबंधन की कस्टम हायरिंग सेंटरों के माध्यम से अनेक कहानियां लिखी गई हैं। ऐसी ही एक कहानी है जिला कैथल व खंड गुहला के गांव जागिर रिवाड़ की।
जिन्होंने कृषि विभाग की मदद से अस्सी प्रतिशत अनुदान पर कस्टम हायरिंग सेंटर स्थापित करके व अन्य कस्टम हायरिंग सेंटरों के संचालकों को साथ लेकर प्रतिवर्ष लगभग छह हजार एकड़ में पराली की गांठें बनाकर Sukhbir agro energy plant Kangthali और Messrs Sensons paper industries private limited Pehowa को बेचकर प्रतिवर्ष दो करोड़ से ज्यादा का कारोबार करते हैं और सभी खर्चे निकालकर लगभग पचास लाख रुपए की बचत करते हैं।
नमस्कार सभी किसान भाइयों को राम राम। मैं राम कुमार, गांव रिवाड़ जागीर, हल्का गुला, कैथल, हरियाणा से हूँ। सोसाइटियाँ बनाओ, अस्सी परसेंट जो योगदान मिल रहा है कृषि विभाग की मदद से मिल रहा है। कृषि विभाग का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। मेरे साथियों, चाहे हैप्पी सीटर लेके इन्हें खेत में फाना को मिलाओ या फिर बेलर मशीन लेकर के इनकी गांठें बना के मेरे पास में कांगथली बिजली प्लांट बना हुआ वहाँ डाल दिया जाए, दस लोगों को रोजगार भी मिलेगा और आपको भी अच्छा मुनाफा होगा। सत्रह और अठारह में कृषि विभाग की मदद से और जो सब्सिडी बना करके और पचास परसेंट अकेला आदमी पर लेकर के मैंने आज दस और बारह मशीनें चला रहा हूँ। दस और बारह मशीनों के साथ मैं अपना काम कर रहा हूँ। एक मशीन के साथ मैं बीस किले हर रोज बीस एकड़ का काम करता हूँ और मैं लगभग आठ सौ किले फाइनल कर देता हूँ पूरा सीजन के एक मशीन के साथ। चार पाँच लाख का मैं एक मशीन के साथ बचत का काम कर लेता हूँ। जो बचत है मेरे साथ जितने भी लोग हैं, दो लोग हैं, दस लोग हैं, आपस में हम उस सारी मेहनत को बांट लेते हैं। हम बारह, मेरा ग्रुप में बारह मशीनों का काम मैं करता हूँ और बारह मशीनों के ऊपर छह सौ लोग काम करते हैं। तो छह सौ लोग भी जो ट्रालियां वाले हैं, चार चार पाँच पाँच लोग एक ट्राली और ट्रैक्टर किराया पे ले लेते हैं और उनको एक हज़ार और बारह सौ रुपये के बीच में दिहाड़ी पड़ती है, उनको भी अच्छा रोजगार मिलता है। साथियों।
श्री राम कुमार जी पर्यावरण बचाने के साथ साथ भूमि की उपजाऊ शक्ति को बचाने एवं फसल अवशेष प्रबंधन करके लगभग तीन सौ लोगों को रोजगार भी उपलब्ध करवा रहे हैं। उनका कहना है कि ये पराली नहीं खुशहाली है और पर्यावरण बचाने के साथ साथ आय का उत्तम जरिया भी है।